आज का super surprise video को पूरा देखें तभी पता चलेगा। हे गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम बनाएंगे, मेरे पास थोड़ी सी कैरी रखी हुई है जो बहुत बिल्कुल देसी वाली हैं। तो यहाँ पर ये अभी कच्ची हैं, ये देखिए, तो पकी नहीं, तो इनको मैं कट करूँगी, इसके बाद मैं बनाऊँगी अचार। फ़िलहाल तो अचार मेरे पास रखा हुआ है, लेकिन मैं इसको बना के डालूँगी क्योंकि ये जो कैरी है कुछ खट्टी है कुछ मीठी है, तो इसका जो टेस्ट होगा बहुत अच्छा होगा। ये देखिए इजली कट भी जा रही है और कोई एक तो जो बड़ी है वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो रहा था कट करने में, लेकिन कट हो गई थी। इसके बाद मैं इसको कट कर लूँगी और इसमें बहुत ज़्यादा मॉइस्चर नहीं होता, इसकी वजह से ये इसमें आप तुरंत बना सकते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा अचार तो है नहीं ये ख़राब हो जाएगी। इसको धूप दिखाना, मैं इंस्टेंट बनाऊंगी। इसको हमने अच्छे से कट कर लिया। कट करने के बाद इसमें डाल दिया हल्दी और इसके बाद डाल देंगे तो एक चम्मच मिर्च पाउडर, इसमें डाल देंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर, इसके बाद ये डाल देंगे नमक, वाइट नमक, इसके बाद हम डालेंगे ब्लैक नमक। ये देखिए दोनों प्रकार के हमने salt, white black salt add कर दी। इसके बाद हमारे पास ये जो अचार के मसाले हैं तो मैं पीस के रखती हूँ फ्रेंड्स। को पीस के रखने के बाद आप एयर टाइट उसमें रख दीजिए, फ्रिज में ख़राब नहीं होते। तो यहाँ पर हमने तीन चम्मच बड़े चम्मच डाल दिया हुआ है सरसों का तेल। इसके बाद अच्छे से इसको मिला देंगे। मिलाने के बाद आप एक जार में भर के रख दीजिए और ये ख़राब नहीं होगा। उसके साथ साथ में आप धूप में रख दीजिए, दो से तीन दिन के बाद ही खाने लायक हो जाएगा। बस धूप में इसको रख दीजिए, बहुत अच्छा इसका टेस्ट आएगा। अब तो मेरे पास छोटा सा जार है कांच का, उसी में रख दूंगी, देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है। तो फ्रेंड्स ये छोटा सा टिप्स और छोट कभी कभार आप थोड़ी सी चीज़ बनाते हैं तो बहुत अच्छी बनती है। और रियली तो मैंने आज वही किया, मुझे अच्छा लग रहा था। तो मेरा अचार रेडी है, तो बनाइएगा आप भी, अगर आपके पास ऐसा कुछ सामान है तो आप बना सकते हैं। तो चलिए मेरा अचार रेडी है, बिल्कुल इंस्टेंट मैंगो पिकल। तो ये देखिए, तो बस बनाइएगा, मुझे कमेंट करिएगा कि अचार कैसा बना हुआ था। तो फ्रेंड्स इसके बाद मैं बता दूं आपको, मैं करूंगी दूसरा काम। दूसरा काम ये कि मुझे जाना है स्कूल। स्कूल जाने में आपको ये दिखा रही हूँ कि कुहू के स्कूल के बाहर का ये नज़ारा है। बहुत ज़्यादा ट्रैफिक लगता है। स्कूल तो भी काफ़ी दूर है, उसके पहले से ट्रैफिक लगता है। हमारे मोहल्ले में ही इतनी ट्रैफिक होती है, आपको बता दें। ये देखिए, ये देखिए मैं साइड से निकल के जा रही हूँ और जैसे मैं आगे और आगे जहाँ पे बाइक है और उधर ये देखिए बच्चे आ रहे हैं। तो कुहू के स्कूल में इतना ट्रैफिक लगता है। तो इसके बाद मैंने, मैं चल दी कहाँ, रुद्रांश को लेने। इसके बाद आज बहुत ज़्यादा धूप थी तो मैं रिक्शे में लेके आऊँगी उसको। और फ्रेंड्स video को पूरा देखिएगा, आज मैं आपको बहुत अच्छी सी स्टोरी, बहुत अच्छा कुछ दिखाने वाली हूँ, बताने वाली हूँ। सरप्राइज़ video के लास्ट में है, video को पूरा देखिएगा। video कैसे लगा कमेंट करिएगा कमेंट बॉक्स पे। तो चलिए मैं जल्दी से इनको लेके आती हूँ रुद्रांश को। इसके बाद मैं जो वीडियो है वो रात की वीडियो है। तो फ्रेंड्स सरप्राइज़ क्या है, सरप्राइज़ ये कि आज दिखेगा पूरे साल का सुपर मून और supermoon दिखेगा रात में। तो चलिए इसके बाद हम बच्चों को लाने के बाद डायरेक्ट मिलते हैं शाम को।
तो ये हो गई है शाम, ये है मेरी गली का नज़ारा। तो आपको दिखाना है चाँद। तो आज दिखेगा, चौदह जुलाई है तो आज दिखेगा, मून दिखेगा, एकदम सुपर मून दिखेगा। तो आपको जूम करके दिखाने वाले हैं। तो आज पृथ्वी में सबसे करीब आके मून दिखेगा। दुनिया भर में इस खगोलीय घटना का को पता है सुपर मून कहा जाता है। इस दौरान चंद्रमा अपने आकार से काफ़ी बड़ा दिखाई देगा। आप इस नज़ारे को अगर देखना भूल गए तो आप नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट ईयर भी देख सकते हैं 2023 में। लेकिन अभी आपको जो नज़ारा है वो आपको दिखाऊं जूम करके, तो देखिए, तो सच में चाँद आज बहुत बड़ा दिख रहा है। यहाँ से ऐसा लग रहा है एक बड़ी सी थाली वाला चाँद है। इसके साथ साथ मैं आपके अपनी गली का नज़ारा भी आपको दिखा दूँ। तो ये है रात को, रात को नाइन थर्टी हो रहा था उस समय का। तो ये देखिए कोचिंग वगैरह की लाइट्स वगैरह सब बंद हैं, जो सिर्फ रोड की स्ट्रीट लाइट्स जल रही हैं। जिनके पास शॉप है वो दुकानें हैं, उनकी जो लाइटें ऑन हैं। ये देखिए, ये तो ये है, मैं छत पे हूँ। इसके बाद ये देखिए पूरी गली एकदम जगमगा रही, बाकी सब जगह अंधेरा, क्योंकि बाकी सब जगह अंधेरा दिख रहा है, लेकिन गली में अभी पूरी लाइटें जल रही हैं। नाइन थर्टी हुआ है। इसके बाद ये देख लीजिए, ये मेरे बगल में, ये देखिए। इसके बाद कुहू और रुद्रांश खेल रहे हैं, ये देखिए फिर से। तो चलिए एक बारी और आपको चाँद दिखा देते हैं, सुपर मून के दर्शन करा देते हैं, आपको दिखाते हैं। इसके बाद चलते हैं नीचे। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना, शेयर करना। जो लोग मेरे साथ नए जुड़े हुए हैं बेल आइकन को प्रेस कर लें, जैसे कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ सबसे पहले फ्रेंड्स आपके पास नोटिफिकेशन जाए। और कोई भी वीडियो आपको चाहिए, रेसिपी की वीडियो चाहिए तो प्लीज़ हमें कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आप मेरे साथ बने रहते इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसे ही आप हमारे साथ देते रहें। Love you, take care, bye bye, नमस्ते, जय हिंद।